पच्मी शिम्हुन जीला के प्रखंड बंदगाओं के प्रात्मिक विद्यले डूम्बरू के बच्चे तरकी साय में पढ़ रहे हैं। चुंकि विद्यले ध्यानी की स्तिती में हैं। विद्यले भौन के दिवालों में दरारे आ गई हैं। और बच्राप के समय छट से पानी टपकने लगा हैं। मैं जेवीर हमसा है और यह है मेरा अधिवासी मुंडा समुगा है। अ-गो दॉपाव मैं जेख आ ँपके सियक और समय को घ्सका पृति आ यह हैं। इनरा बूरो लेका गुलोग ते मतिक भरो थेंचे जूरो अगारा उनरा बूरो लेका अन्या हंट अनिता आते उडूंकी इते अन्य शंतिरस्ता मादा भी देला बंघ गार इदितुके एए लिए लिए टो अधिशी चीम्तेंगे चिल्के होबो आमेन लेका चिरगेलोटन लेका ते गाले आले नियारा लेका ते श्कूल क्रेलेका ते काने कने अले प्राइब दिवाल से पानी गिर के अंद बाहर से गिरते ही पानी और इसको रूम में घुस्टाती है और यह कभी भी रूम गिर सकता है और इसमें बहुत बड़ा हाथसा हो सकती है और मेरे यही विचार है कि इस बिल्डिंग को तोड़के नया बिल्डिंग हमको दिया जाए ताकि यहां के बच्चों का भुई से सुधर सके और बच्चों को में हम लोग अच्छा सच्छा परा सके बिद्ध्यालाय में सचाले तो है लेकिन वह भी परियोग में लाने की हालात में नहीं है सरकार के जो मनसा है कि परतिक इसकुल में सवचाले होनी चाहिए यहां सवचाले बना है लेकिन सारे सवचाले बंद पड़े है तीन सवचाले है तीनों में पेन है जो खराब हो चुका है विद्देले भवन एक मंदिर है जहां ज्ञान बढ़ता है विद्देले भवन के ढ़ा जाने से वहां पढ़ने वाले बच्चों और सिख्षकों को काफी परिशानी उनको सामना करना पड़ेगा आप सभी विडियो देखने वाले सभी साथियों से अपील है जिला सिख्षा पदयदैकारी श्री रजनी कांत बर्मा को उनके मोबाइल नंबर 991-3552-73 पर फोन करके समस्ते से आउगत कराएं ताकि एक नए विद्देले भवन का निर्मान हो सके मैं जेवी रमसाय पच्चमिसिमूम जारखंट से इंडिया नहट के लिए जाता है